Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Super-50 सीरीज़ का पार्ट 9 डिस्कस करेंगे। आप सबको पता ही है Super-50 के नाम से हमने एक सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है जिसकी वीडियोस आपको डेली प्रोवाइड कराई जाती हैं। इस सीरीज़ में मोस्ट एक्सपेक्टेड रिपीटेड क्वेश्चंस होते हैं, टोटल 50 क्वेश्चंस होते हैं जो कि आपके एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं। जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स रहेंगे सबके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी। अगर आपने पुराने पार्ट्स मिस कर दिए हैं तो Super-50 सीरीज़ के नाम से एक प्लेलिस्ट बना दी गई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप उस प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं पुरानी वीडियोस के लिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, in which state of India does the sunrise first appear. तो सबसे पहले जो सूरज की किरण निकलती हैं, जो सूरज जो सनराइज होता है वो कहाँ पे होता है, कौन सी स्टेट में होता है इंडिया की। तो हमारा आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश इंडिया की स्टेट रहेगी जहां पे सूरज सबसे पहले अपीयर होता है। अगर आपसे कंट्री पूछ ली जाए कि कंट्री कौन सी है दुनिया की जिसमें सबसे पहले सूरज निकलता है, तो आपका आंसर हो जाएगा जापान। कंट्री हो जाएगी जापान और इंडिया की स्टेट हो जाएगी Arunachal Pradesh. The first education minister of independent India was. तो एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे भारत के पहले, भारत के पहले फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे, तो फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कौन थे। तो फर्स्ट जो क्वेश्चंस होते हैं जो पहले पूछे जाते हैं, पहली महिला कौन है इंडिया में, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस काफ़ी एग्जाम्स में आपको देखने को मिलते हैं। तो पहले एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे इंडिया के इंडिपेंडेंस के बाद, तो हमारा आंसर हो जाएगा अबुल कलाम आज़ाद। तो अबुल कलाम आज़ाद भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर बने थे इंडिपेंडेंस के बाद में। Who has been conferred with the Indian Personality of the Year Award at IFFI? तो इफ़ी के द्वारा Indian Personality of the Year Award से किसको सम्मानित किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा विश्वजीत चैटर्जी। विश्वजीत चैटर्जी को सम्मानित किया गया है Indian Personality of the Year Award से 2021 में। Kudankulam nuclear power plant in Tamil Nadu is setup in collaboration with. तो आपसे पहले तो क्वेश्चन यही पूछा जाएगा कि कुडनकुलम जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है ये कहाँ पे खोला गया है, कहाँ पे इसको ओपन किया गया है। तो आपका आंसर हो जाएगा तमिलनाडु स्टेट में। तमिलनाडु स्टेट में इसको ओपन किया गया है। तो इंडिया ने कौन सी कंट्री के साथ कोलैबोरेट किया है इस न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए? तो हमारा आंसर हो जाएगा रशिया। तो रशिया और इंडिया का मिलकर एक जॉइंट कोलैबोरेशन का ये प्रोजेक्ट रहेगा जिसका नाम रहेगा कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट और ये लोकेटेड है आपका तमिलनाडु स्टेट में। Who has won the gold medal in the first ever Asian online shooting championship? तो पहली बार एशियन ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप को ऑर्गेनाइज किया गया है 2021 में कोरोना वायरस की वजह से। तो इसमें गोल्ड मेडल, पहला जो गोल्ड मेडल जीता गया है वो किसके द्वारा जीता गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सौरभ चौधरी। सौरभ चौधरी के द्वारा जीता गया है गोल्ड मेडल, जो कि पहला गोल्ड मेडल रहेगा एशियन ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप का।
Which of the following is used in the manufacturing of fertilizers? तो फर्टिलाइजर जो होते हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग में इनमें से किस चीज़ का यूज़ किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। तो नाइट्रोजन भी होता है फर्टिलाइजर्स में, पोटेशियम भी होता है और फॉस्फोरस भी होता है। तीनों चीज़ प्रेजेंट होती है फर्टिलाइजर्स में। फर्टिलाइजर्स जो होते हैं ये यूज़ किए जाते हैं एग्रीकल्चर की फील्ड में भी। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं STATIC GK की एक टॉपिक वाइज ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है, जो कि सिर्फ आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। इंपॉर्टेंट क्यों रहती है? क्योंकि 14 से 15 ये टॉपिक्स रहेंगे जिनसे एग्जाम में गारंटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वही टॉपिक आपको इस ई बुक में कवर कराए गए हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। अगर हमारे, अगर डाउनलोडिंग में आपको कुछ इशू आता है तो ये हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। The chemical name for milk of magnesia, तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का केमिकल नेम क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा magnesium hydroxide. Magnesium hydroxide chemical name होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का। Which of the following is a disease caused by protozoa? तो प्रोटोजोआ जो होते हैं उनमें से उन, उनसे इनमें से कौन सी बीमारी होती है? तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, प्रोटोजोआ होता है, बैक्टीरिया होता है, वायरस होता है, तो इन सब के आपसे डिसीज़ पूछी जाती है कि इनसे रिलेटेड कौन सी बीमारी होती है। तो प्रोटोजोआ जो होता है उससे रिलेटेड इनमें से कौन सी बीमारी रहेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा काला अजर। तो काला अजर जो बीमारी होती है ये प्रोटोजोआ की एक डिसीज़ होती है। Who has been elected as the Director General of the International Solar Alliance? तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस के डायरेक्टर जनरल कौन चुने गए हैं? इंपॉर्टेंट इसलिए रहेगा क्योंकि ये जो ऑर्गेनाइजेशन रहेगी इसको हेड करता है इंडिया। जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में रहेगा और ये प्रधानमंत्री मोदी जो रहेंगे उनके द्वारा ही इसको फाउंड किया गया था फ्रांस के साथ मिलके। तो इसलिए जो ऑर्गेनाइजेशन रहेगी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है, जिसमें कि जो सोलर से रिलेटेड कंट्रीज़ हैं उनको शामिल किया गया है। तो 130 के करीब इसमें करंट टाइम में, 120 या 130 के करीब इसमें करंट टाइम में मेंबर कंट्रीज रहेंगी। लेकिन आपको इसके बारे में पता होना चाहिए कि इसके करंट टाइम में डायरेक्टर जनरल कौन है। तो हमारा आंसर हो जाएगा अजय माथुर। डॉक्टर अजय माथुर इसके करंट टाइम में डायरेक्टर जनरल रहेंगे इंटरनेशनल सोलर अलायंस ऑर्गेनाइजेशन के। What is the atomic number of aluminium? Aluminium जो होता है उसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? तो एटॉमिक नंबर्स तो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं, आपको पता होंगे कि एटॉमिक नंबर 13 हो जाता है एल्यूमिनियम का। What is the chemical formula of glycerol? Glycerol हो गया, इसका केमिकल फॉर्मूला आपसे पूछा जाए तो केमिकल फॉर्मूला और केमिकल नेम, ये दो क्वेश्चंस होते हैं जो कि आपसे एग्जाम्स में अक्सर देखने को मिलते हैं। इसकी एक सेपरेट वीडियो रहेगी, आपको चैनल पे मिल जाएगी। तो ग्लिसरॉल जो होता है उसका केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा C three H eight O three. C three H eight O three जो होता है ये केमिकल फॉर्मूला होता है ग्लिसरॉल का।
Vaccines are made up of, vaccines किस चीज़ की बनी होती है? वैक्सीन्स एक काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड रहा है 2020-21 का। तो वैक्सीन्स किसकी बनी होती हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा वीक माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो वीक माइक्रो ऑर्गेनिज्म की बनी होती हैं वैक्सीन्स। जैसे अगर आप पोलियो की वैक्सीन ले रहे हैं तो पोलियो के डेड सेल्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होंगे उस वैक्सीन में। अब जैसे कोरोना वायरस चल रहा है तो कोरोना वायरस की जो वैक्सीन दी जाती हैं उसमें डेड सेल प्रेजेंट होते हैं कोरोना वायरस के, या फिर जो वीक सेल्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं कोरोना वायरस के, जिससे कि वो हमारी जब बॉडी में इंजेक्ट किए जाते हैं तो हमारी जो इम्यूनिटी होती है वो उनसे लड़ती है, वो वीक होते हैं, इस वजह से हमारी इम्यूनिटी उसको जल्दी हरा देती है और हमारी बॉडी को पता चल जाता है कि ये जो एक तरीके का ये वायरस होता है उससे लड़ने के लिए हमारी बॉडी में इम्यूनिटी तैयार हो जाती है। तो जब वो वायरस अटैक करेगा हमारी बॉडी पे तो हमारी बॉडी की इम्यूनिटी उससे लड़ने के लिए पहले से ही तैयार होगी। तो ये यूज, तो ये मेनली काम होता है वैक्सीन्स का। Which among the following financial institute was nationalized in 1949? तो 1949 में कौन सा इनमें से इंस्टीट्यूट रहेगा जो कि नेशनलाइज किया गया था? तो आपको ये पता होगा, इस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड हम आपको तीन ईयर बताते हैं कि आपको तीन ईयर होते हैं जो कि आपको याद रखने हैं इस ऑर्गेनाइजेशन से, 1935, 1937 और 1949। ये तीन ईयर्स होते हैं। अगर हम 1949 की बात करें तो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगी? तो ये है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तीन ईयर कैसे कैसे याद रखने हैं आपको? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया सबसे पहले 1935 में इस्टेब्लिश किया गया था। 1935 में जब इसको इस्टेब्लिश किया गया था, इसका जो हेडक्वार्टर था वो था कोलकाता में। 1937 में दो साल बाद इसका हेडक्वार्टर बदल दिया गया था मुंबई में। तो मुंबई में 1937 में हेडक्वार्टर रहेगा आरबीआई का। आरबीआई को अगर नेशनलाइजेशन की बात करी जाए तो 1949 में इसको नेशनलाइज किया गया था। तो ये तीन ईयर होते हैं जो कि आपको याद रखने हैं। आरबीआई की फुल फॉर्म हो जाती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। फाउंड किया गया था ब्रिटिश राज के द्वारा। फाउंड हुआ था 1 अप्रैल 1935 को और इसके करंट टाइम में गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आरबीआई से। Which state will initiate the world's largest floating solar project by 2023? तो कौन सी स्टेट है जिन्होंने इनिशिएट किया है कि वो दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट लॉन्च करेंगे 2023 तक? कौन सी स्टेट रहेगी इंडिया की? तो ये हो जाएगी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश स्टेट के द्वारा ये इनिशिएट किया गया है कि वो दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट लॉन्च करेंगे 2023 तक। In which of the following states is the Phodong monastery situated? तो फोडोंग, तो पोडोंग मोनेस्ट्री कहाँ पे सिचुएटेड है, कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सिक्किम। सिक्किम जो स्टेट है वहाँ पे लोकेटेड है Phodong monastery.
What is the pH value of baking soda? Baking soda जो होता है उसकी पीएच वैल्यू कितनी होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 8.3। 8.3 जो होती है पीएच वैल्यू होती है बेकिंग सोडा की। अब 8.3 जरूरी नहीं कि 8.3 आपको ऑप्शंस में मिले, आपको 8.4 भी मिल सकता है, आपको 8.2 भी मिल सकता है। तो 8.3 के अराउंड जो भी आपको ऑप्शन दिया जाएगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। When is Parakram Diwas observed in India? तो इंडिया में हर साल पराक्रम दिवस के रूप में कौन से दिन को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 23 जनवरी। हर साल 23 जनवरी को ऑब्जर्व किया जाता है पराक्रम दिवस के रूप में। Kalahari desert is in which country? तो कालाहारी डेजर्ट जो है ये दुनिया की कौन सी कंट्री में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा साउथ अफ्रीका। तो साउथ अफ्रीका जो कंट्री रहेगी वहां पे लोकेटेड है Kalahari desert. What is the symbol of tin? तो टिन जो होता है उसका सिंबल क्या होता है? तो जितने भी सिंबल्स जो उनके नाम से रिफ्लेक्ट नहीं करते, उनके नाम से अलग होते हैं, वो आपको ध्यान रखने हैं क्योंकि उनके सिंबल्स आपसे ज़रूर पूछे जाते हैं। तो टिन का सिंबल क्या होता है? हमारा आंसर हो जाएगा एस एन। तो एस एन अलग होता है टिन से, इसका कोई मतलब नहीं होता। तो ऐसे जो सिंबल्स हैं जो कि अलग रिफ्लेक्ट करते हैं वो आपको ध्यान रखने हैं। टिन का सिंबल होता है S N. Which telecom company has become the first one in India to demonstrate the operation of the 5G network? तो 5G network का जो ऑपरेशन है उसको दिखाने वाली पहली कंट्री कौन सी है, टेलीकॉम कंपनी कौन सी है इंडिया की? तो हमारा आंसर हो जाएगा एयरटेल। तो एयरटेल कंट्री रहेगी जिन एयरटेल कंपनी रहेगी जिनके द्वारा सबसे पहले डिमॉन्स्ट्रेट किया गया है 5G network का ऑपरेशन। ये आपको ध्यान रखना है। और उम्मीद करी जा रही है कि जून 2023 तक जो 5G network है उसको लॉन्च कर दिया जाएगा। Which among the following is the oldest mountain hill range in India? तो इंडिया की सबसे पुरानी माउंटेन रेंजेस या फिर हिल रेंजेस कौन सी हैं? तो ये बेसिक क्वेश्चन रहता है, काफ़ी बार हम अपने चैनल पे पढ़ चुके हैं। हमारा आंसर हो जाएगा Aravalli ranges. Aravalli ranges India की सबसे पुरानी माउंटेन रेंजेस रहेंगी। What is the scientific name of onion? Onion जो होती है, प्याज जो होती है, उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एलियम सेपा। एलियम सेपा जो होता है साइंटिफिक नेम होता है प्याज का, ओनियन का। Xerophthalmia is caused by deficiency of. तो ज़ीरोफेथल्मिया जो बीमारी होती है, जो डिसीज होती है, ये कौन से विटामिन की कमी की वजह से होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन ए। विटामिन ए की कमी की वजह से होती है ज़ीरोफेथल्मिया डिसीज, जिसको कि नाइट ब्लाइंडनेस के नाम से भी जाना जाता है। तो नाइट ब्लाइंडनेस के आप नाम से जानते हैं, विटामिन ए की कमी की वजह से नाइट ब्लाइंडनेस की बीमारी भी होती है।
Which film won best film at the Dada Saheb Phalke International Film Festival Award 2021? तो Dada Saheb Phalke International Film Festival 2021 में बेस्ट फिल्म कौन सी फिल्म को दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा तानाजी। तानाजी जो मूवी थी इसको बेस्ट फिल्म का दर्जा दिया गया है Dada Saheb Phalke International Film Festival Award 2021 का। Which city will host the 2023 AIBA Men's World Boxing Championship? तो 2023 में AIBA की मेंस वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप होगी, ये कौन सी सिटी होस्ट करेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा ताशकंद। ताशकंद अगर जगह की बात करी जाए तो उज्बेकिस्तान की एक जगह रहेगी जो कि होस्ट करेगी 2023 की मेंस वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप AIBA की। Which gland is both exocrine and endocrine gland? तो ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है कि ऐसा ह्यूमन बॉडी का कौन सा ग्लैंड होता है जो कि एक्सोक्राइन भी होता है और साथ ही साथ एंडोक्राइन भी होता है। तो आपका आंसर हो जाएगा पेनक्रियाज। पेनक्रियाज जो होते हैं ये एंडोक्राइन भी होते हैं और एक्सोक्राइन भी होते हैं। A person feel fatigued due to the deposition of which acid in muscles? तो हमको वीकनेस या टायर्डनेस एक लगने लगती है अगर हमारे कौन सी मसल होता है जिसमें कौन सा एसिड अगर डिपॉजिट हो जाता है, तो आपका आंसर हो जाएगा लैक्टिक एसिड। तो अगर हमारी मसल्स में लैक्टिक एसिड डिपॉजिट होता है तो उसकी वजह से हमें टायर्डनेस, इलनेस थोड़ी फील होती है। India's first geothermal power plant will be set up in which union territory? तो इंडिया की कौन सी यूनियन टेरिटरी में इंडिया का पहला जियोथर्मल पावर प्लांट सेटअप किया जाएगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा लद्दाख। तो लद्दाख में इंडिया का पहला न्यूक्लियर, पहला जियोथर्मल पावर प्लांट जो है वो सेटअप किया गया है, यूनियन टेरिटरी रहेगी इंडिया की। When is the World Malaria Day observe? World Malaria Day कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 25 अप्रैल। हर साल 25 अप्रैल को वर्ल्ड मलेरिया डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है और चाइना जो है वो मलेरिया फ्री कंट्री बन चुकी है। Vitamin which is most readily manufactured in our body? तो हमारी बॉडी में सबसे तेज कौन सा विटामिन होता है जो कि मैन्युफैक्चर होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन डी, जो कि हमें सूरज से मिलता है। जो सूरज की रेज होती है उससे हमें विटामिन डी मिलता है और यही विटामिन रहेगा जो कि सबसे तेजी से बॉडी में डेवलप होता है। Litmus paper used in laboratory are obtained from? तो लिटमस पेपर जो कि हम लेबोरेटरीज में लेबोरेटरीज में यूज़ करते हैं, टेस्ट करते हैं बेसिक का, एसिड का पता लगाने के लिए, तो वो किस चीज़ से बना होता है, कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लिचन। तो लिचन जो होते हैं उनसे ऑब्टेन किया जाता है लिटमस पेपर को, जो कि हम लेबोरेटरीज में यूज़ करते हैं। Where is the headquarter of National Institute of Homeopathy located? तो नेशनल इंस्टीट्यूट जो है होम्योपैथी का वो कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कोलकाता, जो कि कैपिटल है वेस्ट बंगाल स्टेट की।
With which state और union territory is the Dhumal folk dance associated? तो धूमल फोक डांस जो है ये इंडिया की कौन सी स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी से एसोसिएटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर जो कि यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, वहाँ से एसोसिएटेड है, वहाँ से रिलेटेड है Dhumal dance. The normal body temperature of the human body is, basic question है 78.6 डिग्री फ़ारेनहाइट जो होता है ये बेसिक नॉर्मल टेम्परेचर होता है ह्यूमन बॉडी का। Mount Merapi volcano is in which country? तो ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में काफ़ी पूछा जाता है कि माउंट मेरापी वोल्केनो कहाँ पे लोकेटेड है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में लोकेटेड है माउंट मेरापी वोल्केनो। हमने इस सीरीज में ही पीछे एक फिलीपींस जो कंट्री है उसका वोल्केनो डिस्कस किया था। अगर आपको उस वोल्केनो का नाम याद है जो कि लोकेटेड है फिलीपींस, फिलीपींस कंट्री में, तो आप हमको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताएं। What is the composition of German silver? German silver जो होता है ये किस चीज़ से बना होता है, इसके कंपोजिशंस क्या-क्या होते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा C U Z N and N I. तो सी यू होता है कॉपर, जेड एन होता है जिंक और एन आई होता है निकल। तो कॉपर, जिंक और निकल इन तीनों से मिलके बना होता है German silver. Which of the following rivers flow into the Bay of Bengal? Bay of Bengal में इनमें से कौन सी रिवर है जो कि फ्लो करती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कृष्णा रिवर। कृष्णा रिवर जो है ये एंड होती है, ये फ्लो करती है बे ऑफ बंगाल में। और भी काफ़ी सारी रिवर्स हैं जो कि फ्लो करती हैं बे ऑफ बंगाल में, तो उन रिवर्स का नाम आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कौन कौन सी रिवर्स रहेंगी। हमने काफ़ी बार इस क्वेश्चन को अपने चैनल पे डिस्कस किया है, तो कौन कौन सी रिवर हैं जो कि अरेबियन सी में गिरती हैं और कौन कौन सी रिवर हैं जो कि बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा और इसको आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। What is the scientific name of vitamin C? Vitamin C का साइंटिफिक नेम क्या होता है? तो विटामिन के ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो है जो कि आपको चैनल पे मिलेगी। तो विटामिन सी का साइंटिफिक नेम होता है ascorbic acid. Mohamed Salah is a player of Egypt related to which sport? तो मोहम्मद सलाह जो हैं ये एक प्लेयर हैं इजिप्ट कंट्री के, ये कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा सॉकर। तो सॉकर टीम के लिए खेलते हैं इजिप्ट की तरफ से Mohamed Salah. Which of the following has the longest wavelength? तो सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसकी होती है? तो सबसे लॉन्गेस्ट वेवलेंथ होती है रेडियो वेव्स की। रेडियो वेव्स की सबसे लंबी लॉन्गेस्ट वेवलेंथ होती है। How many more crops will now be included in Operation Green Scheme? तो operation green screen screen operation green scheme में 2021 में और कितनी क्रॉप्स थी जिनको शामिल किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 22, 22 और क्रॉप्स थी जिनको शामिल किया गया था ऑपरेशन ग्रीन स्कीम में।
Which state government has recently launched the Krishi Karuna project? तो कृषि कर्ण प्रोजेक्ट जो है ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो हमारा आंसर है केरला। केरला स्टेट ने लॉन्च किया था कृषि करना, कृषि करना गवर्नमेंट स्कीम को, प्रोजेक्ट को। Who recently released his book Know Your Rights and Claim Them, a Guide for Youth? तो Know Your Rights and Claim Them एक एक्ट्रेस रहेंगी जिनके द्वारा इस बुक को लिखा गया है, उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एंजेलिना जॉली। काफ़ी फेमस एक्ट्रेस रहती हैं एंजेलिना जॉली, जिनके द्वारा इस बुक को रिलीज किया गया है। Zayed Talwar 21 is a exercise organised between India and dash. तो जयद तलवार 21 जो कि 2021 की एक्सरसाइज रहेगी, ये कौन-कौन सी कंट्रीज के बीच में हुई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंडिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। इंडिया और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बीच में इस ऑर्गन, इस एक्सरसाइज को, मिलिट्री एक्सरसाइज को ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसका नाम है Zayed Talwar 2021। Who was the first chief justice of India? Bharat के पहले चीफ जस्टिस कौन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा H J Kania. H J Kania Bharat के पहले चीफ जस्टिस थे। अभी करंट टाइम में रहेंगे एन वी रामना। इनसे पहले थे शरद अरविंद बोबडे और शरद अरविंद बोबडे से पहले थे रंजन गोगोई। अब आपको ये बताना है कि एन वी रामना जो हैं ये कौन से नंबर के करंट टाइम में चीफ जस्टिस हैं इंडिया के। Bandipur National Park is located in which state of India? Bandipur National Park India की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। कर्नाटका स्टेट में लोकेटेड है Bandipur National Park. Changing India is a book written by whom? तो चेंजिंग इंडिया जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनमोहन सिंह, जो कि पूर्व, जो कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रहेंगे इंडिया के, उनके द्वारा इस बुक को लिखा गया है, जिसका टाइटल है changing India. Hydraulic brake used in vehicles works on. तो हाइड्रोलिक ब्रेक्स जो कि व्हीकल्स में यूज किए जाते हैं वो किस चीज़ पे काम करते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा पास्कल्स लॉ। तो पास्कल्स लॉ जो होता है उसमें बताया गया है हाइड्रोलिक ब्रेक्स के बारे में। तो पास्कल्स लॉ में हाइड्रोलिक ब्रेक्स जो होते हैं वो यूज किए जाते हैं व्हीकल्स में जो वर्क करते हैं। Women's cricket team of which country created the world record for registering the most consecutive ODI wins? तो लगातार सबसे ज़्यादा ओडीआई विंस करने वाली वुमेन्स क्रिकेट टीम कौन सी कंट्री की रहेगी? तो हमारा आंसर है Australia. Australia women's cricket team ने सबसे ज़्यादा लगातार ओडीआई मैच जीत के एक रिकॉर्ड बना दिया है।
Which metal is extracted from sea water. तो सी वाटर जो होता है, समुद्र का जो पानी होता है, उसमें से कौन सा मेटल होता है जो कि एक्सट्रैक्ट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम। मैग्नीशियम जो होता है ये सी वाटर से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। जो समुद्र होता है उसमें मैग्नीशियम जो होता है वो प्रेजेंट होता है, तो उसमें से निकाला जाता है मैग्नीशियम को। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर एक सीरीज चल रही है सुपर 50 की, जिसके आप, जिसमें कि आपको हर वीडियो में 50 मोस्ट एक्सपेक्टेड रिपीटेड क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। और अगर आपने अभी तक हमारी ई बुक्स को बाय नहीं किया है तो 4 ई बुक्स हैं हमारी, चारों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उनको ज़रूर बाय कर लें, उससे आपको एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। धन्यवाद दोस्तों।